भारतीय क्रिकेट टीम के क्रिकेटर हार्दिक पांड्या और के.एल. राहुल की मुश्किलें बढ़ सकती है। राजस्थान हाईकोर्ट मुख्यपीठ जोधपुर ने इन दोनों क्रिकेटरों को आपराधिक मामले में अनुसंधान अधिकारी के समक्ष पक्ष रखने के आदेश दिए हैं। राजस्थान हाईकोर्ट जोधपुर में भारतीय क्रिकेट टीम के खिलाड़ी हार्दिक पांड्या और के.एल. राहुल की ओर से दाखिल एकल पीठ विविध आपराधिक याचिका की सुनवाई करते हुए न्यायाधीश संदीप मेहता ने अनुसंधान अधिकारी के समक्ष विधिक प्रतिनिधि या विधिक सलाहकार के माध्यम से पक्ष रखने के आदेश दिए हैं। गौरतलब है कि डी.आर.मेघवाल की ओर से वर्ष 2019 में कॉफी with karan शो में महिलाओं के खिलाफ अभद्र टिप्पणी करने के मामले में luni थाने में हार्दिक पांड्या, के.एल. राहुल, करण जौहर के खिलाफ विभिन्न धाराओं में मुकदमा दर्ज करवाया था। इसके बाद दोनों खिलाड़ियों की ओर से दंड प्रक्रिया संहिता की धारा चार सौ बयासी के तहत FIR रद्द करने को लेकर विविध आपराधिक याचिका दायर की गई। तत्पश्चात उच्च न्यायालय द्वारा गिरफ्तारी पर रोक लगाते हुए मामले की जांच पर रोक लगा दी थी। परिवादी की ओर से पैरवी करते हुए एडवोकेट अनिल विदान हालू और महिपाल सिंह चारण ने कहा कि लगभग दो साल से मामले की जांच नहीं हुई है, न ही याचिकाकर्ता अनुसंधान अधिकारी का सहयोग कर रहे हैं। ऐसी स्थिति में अनुसंधान प्रभावित हो रहा है। याचिकाकर्ताओं की ओर से पैरवी करते हुए एडवोकेट पंकज गुप्ता ने कहा कि दोनों याचिकाकर्ता भारतीय क्रिकेट टीम के खिलाड़ी हैं और वर्तमान में ऑस्ट्रेलिया में सीरीज खेल रहे हैं। उच्च न्यायालय ने गिरफ्तारी पर रोक जारी रखते हुए याचिकाकर्ताओं को विविध विधिक प्रतिनिधि या विधिक सलाहकार के माध्यम से अनुसंधान अधिकारी के समक्ष पक्ष रखने के आदेश दिए हैं। अगली सुनवाई पाँच फरवरी को तय करते हुए पब्लिक प्रोसिक्यूटर को तथ्यात्मक रिपोर्ट पेश करने के आदेश दिए हैं। FIR दर्ज होने के बाद हार्दिक पांड्या द्वारा अपने ऑफिशियली फेसबुक पेज और ट्विटर पर माफ़ी मांग मांगी। उस पोस्ट पर दर्जनों सैकड़ों असामाजिक तत्वों द्वारा भारतीय संविधान निर्माता doctor Bhimrao Ambedkar, Mahatma Gandhi, SC ST वर्ग पर आपत्तिजनक कमेंट किए गए। भारत के दिवंगत महापुरुषों का भी अपमान व अनादर किया गया। ज्ञात रहे कि इस प्रकरण को लेकर हार्दिक पांड्या व के.एल. राहुल को bcci के लोकपाल माननीय उच्चतम न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश न्यायमूर्ति डी के जैन ने bcci नियमों के तहत दोषी ठहराया और दोनों पर 20-20 लाख रुपए का जुर्माना लगाया है। अभियुक्तों के खिलाफ मामला S C S T act, I T act और आईपीसी की धाराओं में दर्ज है।